नमस्ते। alphabets की सीरीज़ में और नाम की सीरीज़ में हम नेक्स्ट जो अल्फ़ाबेट पे आए हैं वो है अल्फ़ाबेट वी। अगर हम बात करते हैं कि हम कौन-कौन से alphabets में कवर कर चुकी हूँ, पहले ही बता दूँ, वरना आप कमेंट बॉक्स में लिखते हैं मैम एस कहाँ है, मैम एन कहाँ है। तो अब से मैंने एक चीज़ देखी है और सोचा है कि जितनी भी मेरी वीडियोज़ आएंगी related to your name number, name number यानी नेम अल्फ़ाबेट, तो उसके नीचे मैं जितनों जितने नंबर्स का कर चुकी होंगी या जितने alphabets का कर चुकी होंगी उनके लिंक्स मैं डेफिनेटली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। ये वाली वीडियो हम आज जो रिकॉर्ड कर रहे हैं ये है अल्फ़ाबेट वी के लिए, वी फॉर विक्ट्री। हम जनरली ऐसे पिक्चर बड़ी सारी खींचते हैं, है ना, वी फॉर विक्ट्री हर चीज़ के लिए, कि ऐसे वाले लोग जिनका नाम वी से स्टार्ट होता है वो किस किस कैटेगरी में आते हैं। वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। क्यों? क्योंकि मैं इस वीडियो में आपसे क्या, क्या शेयर करूँगी, मैं इंपॉर्टेंट तीन नंबर शेयर करूंगी जो वी से रेलेवेंट हैं। वी को मैं किस नज़र से देखती हूँ, किस तरीके से देखती हूँ, या मैं क्या समझती हूँ वी के बारे में। और हाँ, जो मेरा वास्ता भी वी वाले लोगों से पड़ा है उससे काफ़ी हद तक मैं इसको रेजोनेट करती हूँ। और मैं ये भी बताऊँगी अगर आप वी आपका पॉजिटिव है तो किस तरह का इम्पैक्ट होगा आप एज अ पर्सन, और अगर आपका वी नेगेटिव है तो उसका इम्पैक्ट कैसे होगा। Before I start the video एक छोटा सा रिमाइंडर, नेक्स्ट मेरी जो Workshop है वो आ रही है मेडिटेशन के लिए, और मेडिटेशन में मैं आपसे हैंड होल्ड करूंगी, इनफैक्ट मैं आपका हैंड होल्ड करूंगी। गाइडेड मेडिटेशन होगी, वो मेडिटेशन जो आपको अपने आप से भी जोड़ेगी, बहुत इंटरेस्टिंग होगी, बहुत बिल्कुल बोरिंग वाली मेडिटेशन नहीं होगी, बहुत अच्छे वाले इनपुट्स होंगे, आप खुद से भी जुड़ेंगे। उसके साथ हम अबंडेंस की बात करेंगे, हम रिलेशनशिप हीलिंग की बात करेंगे, हम अपने आप की सेल्फ हीलिंग की बात करेंगे, और सात दिन तक हम सात अलग तरीके से मेडिटेट करेंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो उसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैं लिंक डाल दूंगी। वी की अब बात करते हैं। अगर हम वी की बात करें तो कैलेडियन numerology के हिसाब से वी आता है अंडर नंबर सिक्स। सिक्स किसका नंबर है? सिक्स वीनस का नंबर है, लग्जरीज का नंबर है। यानी आप जो है ना आम नहीं है, मतलब आपको हर चीज़ बेस्ट चाहिए, आपको हर चीज़ में आप लग्जरी ढूंढते हैं, क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते और ना ही करना जानते हैं। इसके अलावा बाकी के कौन से दो नंबर्स हैं, अगर हम alphabets ऐसे काउंट करें, ए को वन बोलें, बी को टू बोलें, सी को थ्री बोलें, तो वी जो आता है वो आता है नंबर ट्वेंटी टू पे। और ट्वेंटी टू का मतलब क्या है? दो तो दो आ गया, मतलब दो बार टू टू मून साइन आ गया। लेकिन सबसे बड़ी बात, नंबर ट्वेंटी टू मास्टर नंबर है। किसका है ये मास्टर नंबर? ये पीस का मास्टर नंबर है। ये मास्टर नंबर बात करता है बिल्डिंग की, बात बनाने की, मतलब ये वैसे वाले लोग हैं जो किसी भी चीज़ को स्टार्ट करते हैं और आगे बनाते हैं। और वी इसके अलावा टू प्लस टू क्या आया? फोर। फोर किसका नंबर हुआ? राहु का। तो आप सडन चीज़ों में बहुत बिलीव रखते हैं। वी को देखो तो कैसे है, ऐसे दिखता है ना आपको, यानी दो हाथ ऊपर उठे हुए स्पिरिचुअलिटी की तरफ और बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड, एज इफ़ आप डायगनली ऊपर भगवान का शुक्रिया कर रहे हैं, आप अपना थैंक यू कर रहे हैं, आप अपना ग्रैटिट्यूड दे रहे हैं। वी की बात की जाए तो अगर हम मैं प्लैनेट्स की बात करूं और नंबर्स की बात करूं तो कौन-कौन से नंबर्स और प्लैनेट्स हुए? पहला नंबर सिक्स, लक्ष्मी जी का नंबर, वीनस का नंबर, लग्जरी का नंबर। दूसरा नंबर हुआ two and two twenty two, master number, master healer हैं आप। थर्ड नंबर हुआ four, two plus two is four, और फोर का मतलब राहु से गवर्नड है। और टू अगर दो बार दो दो की बात करती हूँ तो वो मून एनर्जीज भी हैं, ममता से भी भरे हुए हैं, लग्जरीज भी चाहिए, बहुत ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स, मतलब आप बहुत हम्बल हैं, बहुत प्यार देने वाले हैं। और कहते हैं ना मून वाली एनर्जीज दिल से जो भी काम करते हैं दिल से करते हैं, इस तरह के आप इंसान होते हैं। और ऑब्वियसली इन प्लैनेट्स का तो सपोर्ट आपके साथ है ही। बहुत कमाल के बिजनेसमैन होते हैं आप, बहुत कमाल के आइडियाज़ होते हैं आपके, और आपकी मैनेजमेंट जो स्किल्स हैं ना वो आला दर्जे की हैं। एज वी आप जानते हैं कि हमें किस तरह से वर्क करना है ताकि हमें अपने गोल्स पूरे के पूरे हम उनको अचीव कर पाएँ। एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखिएगा, वी जब हम देखते हैं ऐसे है तो वी बाहर से तो खुला हुआ है, यानी आप खुले विचारों वाले इंसान हैं, लेकिन एट द सेम टाइम नीचे से क्लोज्ड है और वो बैलेंस नहीं बना पाता। तो ऐसे में आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप मेटाफिजिकल स्टडीज़ करें, आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप मेडिटेशन प्रैक्टिसेस रेगुलरली करें, वरना क्या होगा, आप बैलेंस्ड नहीं रहेंगे, मतलब ग्राउंडेड नहीं रहेंगे, गिरने के चांसेस हैं, लुढ़कने के चांसेस हैं। कमाल के पीसफुल होते हैं, बहुत स्ट्रांग होते हैं, बहुत डिटर्मिन्ड लीडर का रोल निभाते हैं आप। आपने देखा वी दो स्ट्रेट लाइंस है ना, तो दो स्ट्रेट लाइंस का मतलब क्या हुआ? Clear focus, clear vision, clear clarity और क्लियर अवेयरनेस। किसी भी काम के लिए एक तो डिटर्मिनेशन आपके अंदर बहुत अच्छी है, फोकस आप कमाल का लगाते हैं, बड़ी क्लैरिटी से चीज़ों को समझते हैं और काम करते हैं और एफर्ट करते हैं, और आप अवेयर तो डेफिनेटली हैं ही। V also stands for visualization. जब प्रोजेक्ट कहीं कुछ भी काम हो होना हो तो आप उसको विजुअलाइज बड़ा अच्छा करते हैं, मतलब आप उसको एंड तक जो उसकी जो रियल पिक्चर आएगी आप उसको अपने जहन में उतार लेते हैं, विजुअलाइज अच्छे से कर लेते हैं और आपको पता है कि लास्ट जो प्रोडक्ट है वो क्या होने वाला है। अब अगर आप एज लेडी हैं, आप काम भी कर रही हैं, तो आपको पता होगा जो मैं प्रिपेयर कर रही हूँ या जो मैं कुक कर रही हूँ, जो मैं वर्क कर रही हूँ, उसको आप विजुअलाइज बड़े ढंग से करेंगे और आपको पता होगा कि परफेक्ट इस तरह से बन के आने वाली है ये। आपको अपना मिशन बहुत अच्छी तरीके से पता होता है कि मेरा मिशन ये है, ये मुझे काम करना है और इसको इस तरह से अंजाम देना है। Another very important and beautiful aspect आपके बारे में ये है कि वी जो है ना वो एक एक वर्टेक्स है, मतलब एक एनर्जी का वर्टेक्स है। तो वो जो एनर्जी का वर्टेक्स है उसकी वजह से आप लोग बहुत सारी चीज़ें बड़े कमाल की तरीके से मैनिफेस्ट कर लेते हो। मतलब आपके अंदर वो पावर है कि आप चीज़ों को मैनिफेस्ट कर पाते हो बहुत आराम से, प्रोवाइडेड आपका फोकस ना हिले। जो मैंने बात करी थी ना शुरू में कि बैलेंस बना के रखना है, मेडिटेट करके रखना है, आपको नेचर के साथ जुड़ना है, पांचों तत्वों के साथ जुड़ना है। वो अगर आप जुड़े रहते हो, यानी नीचे ग्राउंडेड रहते हो, ज़मीन के साथ जुड़े रहते हो, रोज़ नंगे पैर दस मिनट चलते हो, अच्छे से पानी पीते हो, खुली आकाश को, हवा को देखते हो, ताज़ी हवा में रहते हो, सूरज की रोशनी लेते हो, ये सारी चीज़ों के साथ जुड़े हुए हो, तो आप क्या कर रहे हो, आप अपने आप को ग्राउंड कर रहे हो। और जब आप ग्राउंड कर रहे हो तो जितना कमाल का फोकस आप लगाते हो और जो चीज़ें आप मैनिफेस्ट कर सकते हो, नॉर्मली इंसान वो नहीं कर सकते। तो आपके पास ये भगवान जी का दिया हुआ एक तोहफ़ा है, आपके पास भगवान जी की दिया हुआ ये एक ब्लेसिंग है, तो आप इसका पूरा पूरा फ़ायदा उठाइए। कोशिश यही रखिएगा कि वर्टेक्स जो है वो वो जुड़ा रहे, यानी ये वर्टेक्स जो एनर्जी का है ये जुड़ा रहे, हिले हिले नहीं। अनदर इंपॉर्टेंट थिंग, पेशेंस आपके अंदर बहुत है, मेथोडिकल बहुत हो, और आप एक्चुअली ना कुछ भी अकम्प्लिश कर सकते हो। आपकी वेलोसिटी भी बड़ी तेज़ है, आपकी वाइटैलिटी भी कमाल की है। सिर्फ जब भी आप नेगेटिव वी में आओगे, यानी आपका जोन या आपकी एनर्जी वी नेगेटिव पार्ट में आएगी, जब वो हिले डुलेगी और जब वो स्टेबल नहीं होगी या आपकी ग्राउंडिंग नहीं होगी, ऐसे में क्या होगा, आप बहुत सेल्फिश हो जाओगे और हमेशा आप किसी से भी बात करोगे और आपको लगेगा कि विक्टिम मेंटालिटी फील करोगे, यानी मेरा फ़ायदा उठाया जाता है, आ, मेरा लोग एडवांटेज ले लेते हैं, या वो मुझे पसंद नहीं करता करती, या वो वो पर्सन मुझे समझ नहीं पाता या समझ नहीं पाती। जब भी आपके मन में ऐसी ऐसी फीलिंग आने लगे, समझ लेना आप उस नेगेटिव जोन में जा रहे हो। और जब आप बहुत बड़े रिस्क उठाने लगो, बहुत बड़े बड़े वाले रिस्क उठा लो बिना सोचे समझे, तब भी समझना कि आप उस रिस्क जोन में जो जा रहे हो, ज़रा सा ठहराओ तो अपने आप को, एक दो चार लोगों से बात करो, समझो, उस जो कहते हैं ना पहलू, उसके पहलू का दूसरा पार्ट भी देखो, उसके बाद रिस्क लो। तो जब भी आपके मन में इनमें से कोई भी ऐसी फीलिंग आए, सेल्फिशनेस की फीलिंग आए या इवन सस्पिशन की फीलिंग आए, तो आप समझ लीजिएगा कि आप नेगेटिव जोन में जा रहे हैं। That is the time you need to introspect and connect with the nature. जब आप वापस नेचर से कनेक्ट होंगे, जब आप वापस दो तीन चार लोगों से बात करेंगे, समझेंगे दूसरा पहलू, उसके बाद ही डिसीजन लीजिएगा। अगर मुझे आप लोगों के लिए एक लाइन चलते चलते बोलनी पड़े तो वो क्या है? एज वी आप इंस्पायर करते हो सभी लोगों को, यानी दूसरों को। किस चीज़ से आप इंस्पायर करते हो? आप अपनी कर्मठता से, मतलब अपने काम करने के तरीके से। और आपके अंदर वो एक पावर है पॉजिटिविटी की, और वो पॉजिटिव विजुअलाइजेशन की पावर है जो लीड करती है टुवर्ड्स वी फॉर मैंने बिगिनिंग में क्या कहा था? Victory. This is the kind of person you are in your real sense. So this was all about V. This was all about the people who have V as their initials. अब भले ही वो vikas हो और भले ही वो vipul हो, vipul हो, भले ही वो vinay हो, और हाँ, वी से एक वर्ड और चलते चलते विपासना। जब भी आप उस विपासना के मोड में जाते हो, आप कमाल कर सकते हो। Thank you so much for loving this series and comment box में ज़रूर आके बताइएगा आप कितना रेजोनेट किया इस वाली पर्टिकुलर वीडियो के साथ। और हाँ, जो भी आपके घर में, परिवार में, आसपास, जान पहचान में वी वाले लोग हैं, प्लीज़ उन तक ये शेयर की करिएगा, because आपकी एक शेयर किसी के चेहरे पे स्माइल ला सकती है और शायद किसी का दिन भी बना सकती है। All the very best and God bless you.